हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं तो बहुत ही कमाल के स्मार्टफोन्स। एक है दोस्तों पोको की तरफ से पोको का X5 जो लेटेस्ट लॉन्च करा है दोस्तों पोको ने इंडिया में उन्नीस हज़ार का, मतलब नाइनटीन थाउजेंड इसका प्राइस है। और इसी प्राइस में आपको रियलमी की तरफ से भी एक स्मार्टफोन मिल जाता है, रियलमी का 10 Pro, जो आपको मिलता है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कमाल का। और इसका भी प्राइस दोस्तों बिल्कुल सेम है नाइनटीन थाउजेंड। तो दोनों में एक चवन्नी का भी फर्क नहीं है, दोनों ही स्मार्टफोन जो है दोस्तों सेम रेट पर आपको मिलते हैं। अब दोस्तों इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आपको जो है पोको का X5 खरीदना चाहिए, ये काले डब्बे वाला, या फिर दोस्तों ये पीले डब्बे वाला रियलमी का 10 Pro। हालांकि दोनों के बॉक्स का कलर जो है थोड़ा सा सेम ही है, ये आगे से काला है और ये जो है पीछे से काला है, लेकिन दोस्तों हमें इससे क्या लेना देना, जानेंगे दोस्तों इस वीडियो में स्मार्टफोन्स क्वालिटी वाइज कौन सा ज़्यादा बढ़िया है, पोको या फिर दोस्तों रियलमी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। और दोस्तों चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं बॉक्स के जो आपको कंटेंट्स मिलते हैं वो किसके साथ क्या क्या दिए गए हैं। अगर आप उन्नीस हज़ार खर्च करते हैं रियलमी पर तो उसके साथ क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको ये मिनी बॉक्स मिल जाता है, जिसमें अंदर की तरफ आपको कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। और एक मिल जाता है दोस्तों कवर। कवर की क्वालिटी इसके साथ काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, मतलब पीला नहीं पड़ेगा, एकदम ग्रे टाइप का जो है थोड़ा सा आपको ब्लैक टाइप के कलर में कवर मिल जाता है। तो एकदम ट्रांसपेरेंट तो नहीं है, लेकिन दोस्तों ये पीला भी नहीं पड़ेगा, तो कवर काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसके बाद मिल जाता है दोस्तों फोन एक रैपर के अंदर। इसके बाद दी गई है दोस्तों ये व्हाइट कलर में डेटा केबल, जो कि एक दोस्तों टाइप सी केबल है और केबल की जो क्वालिटी है वो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो केबल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है Realme 10 Pro के साथ। बाकी दोस्तों टाइप सी केबल है, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, और दोस्तों ये थर्टी थ्री what का चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट मिल जाता है थर्टी थ्री what का, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है इसके साथ। वैसे उन्नीस हज़ार इसका प्राइस है, अगर चार्जर थोड़ा और ज़्यादा फास्ट होता, ये चीज़ मुझे थोड़ी डिसअपॉइंटिंग लगी। अगर थर्टी थ्री what की जगह दोस्तों सिक्सटी फाइव what का चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, पैंसठ वॉट का चार्जर तो होना चाहिए था। उन्नीस हज़ार इसका प्राइस है। तो ये सारे कंटेंट्स तो दोस्तों आपको मिलते हैं अगर आप अपने पैसा खर्च करते हैं रियलमी पर। चलिए देखते हैं दोस्तों अगर आप जो है इतना ही पैसे पोको पे खर्च करते हैं तो X5 के साथ क्या क्या मिलता है और दोनों में फर्क कितना है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं पोको को, इसके बॉक्स के अंदर भी आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है, जिसमें पीछे की तरफ एक सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है और इसके अंदर की तरफ आपको मिल जाते हैं इसके कुछ यूज़र मैनुअल और एक दिया गया है दोस्तों ट्रांसपेरेंट कवर। तो कवर इसके साथ भी आपको ट्रांसपेरेंट मिलता है, मतलब मतलब पचास साठ रुपए वाले कवर देखने को मिलते हैं आपको, सौ रुपए वाले। वैसे दोस्तों कवर जो है फोन के साथ आपको सिंपल ट्रांसपेरेंट मिलते हैं। अगर अब जो है आने वाले टाइम में अगर बढ़िया क्वालिटी के कवर्स आने लग जाए ना, जो मतलब मार्केट में जाओ तो पाँच सौ रुपये के मिलते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। लेकिन ये चीज़ तो आपको अभी देखने को नहीं मिलती, ट्रांसपेरेंट ही कवर देखने को मिलता है सभी स्मार्टफोन्स के साथ। इनफैक्ट आईफोन के साथ तो दोस्तों कवर भी नहीं मिलता, तो वो चीज़ तो आईफोन वाले ही समझ सकते हैं। इसके साथ भी दोस्तों आपको एक टाइप सी केबल दी गई है और केबल की क्वालिटी जो है वैसे दोस्तों दोनों के साथ काफ़ी बढ़िया मिलती है, लेकिन इन दोनों के कंपैरिजन में थोड़ी मुझे पोको की जो बिल्ड क्वालिटी है केबल की वो और ज़्यादा बेटर लग रही है, इसकी वायर की जो क्वालिटी है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है और ज़्यादा बेटर ही है। तो थोड़ी सी चीज़ दोस्तों डिफरेंट थी तो वो मैंने मेंशन कर दिया आपके साथ। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है इसके साथ भी वही थर्टी थ्री वॉट का चार्जर। तो चार्जर दोस्तों आपके साथ आपको जो है दोनों के साथ थर्टी थ्री वॉट का ही दिया गया है। सिक्सटी फाइव वॉट का चार्जर दोनों में से किसी के साथ भी आपको नहीं मिलता, तो आप इस चीज़ का दोस्तों ख्याल रखिएगा। दोनों के साथ आपको चार्जर जो है दोनों के साथ नॉर्मली देखने को मिलते हैं। जितना ज़्यादा इन दोनों का प्राइस है उन्नीस हज़ार, उस हिसाब से देखा जाए तो चार्जर इतने फास्ट नहीं मिलते, क्योंकि तैंतीस वोट के चार्जर आजकल जो है दोस्तों आपको ग्यारह हज़ार के स्मार्टफोन के साथ भी देखने को मिल जाते हैं खुद इन्हीं ब्रांड्स के अंदर। तो इस चीज़ का जो है थोड़ी सी मुझे अजीब लगी, दोनों के साथ चार्जर इतना ज़्यादा फास्ट नहीं दिया गया है जितना ज़्यादा प्राइस है। तो दोस्तों फिर भी बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो तो दोनों के साथ आपको सेम ही मिलते हैं, आप चाहे रियलमी खरीद लें या फिर पोको। बेनिफिट दोस्तों जो है कुछ मेजर आपको किसी के साथ भी नहीं मिलता, दोनों के साथ ही आपको नॉर्मली बॉक्स के कंटेंट्स दिए गए हैं। अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में बात करें तो ये तो है ग्रीन कलर Poco X5 का। मैं आपको करीब से दिखाता हूँ, कुछ इस तरीके से आपको दोस्तों इसका पैटर्न मिलता है, बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी डिज़ाइन है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलती है आपको। तो दोस्तों डिज़ाइन तो इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन मतलब एक चीज़ इसके अंदर आपको ऐसी देखने को मिलती है जैसे नॉर्मली बिना कवर के अगर मैंने इसको होल्ड कर लिया कुछ इस तरीके से तो फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो है ना दोस्तों स्मजेस वो काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं। मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। वैसे दोस्तों इसके अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है मैट फिनिश में। बाकी दोस्तों फिंगरप्रिंट्स वगैरह आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पे जो है पकड़ते ही आ जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से इसका जो है मतलब ऑयली टाइप का डिज़ाइन लगता है, मतलब हाथ में से जैसे तेल वेल छाप दिया हो। कई बार हम में से बहुत सारे लोग ऐसे नहीं होते खाना खाते हुए भी फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं और जो है मतलब एक हाथ खाने में और दूसरा हाथ जो है फ़ोन के अंदर है, तो जो फ़ोन की हालत होती है जो बैक पैनल पे वो दोस्तों देखने लायक होती है। मतलब क्या ही मतलब क्या कहूँ मैं आपसे, वीडियो में सालन वालन लगा हुआ होता है उसके ऊपर, तो वो चीज़ जो है दोस्तों ऐसी किसी कुछ फील आती है अगर आप इसको बिना कवर के यूज़ करेंगे, फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो है इस पर एकदम चमकने लगते हैं, तो वैसी फील आती है। अगर आप दोस्तों खाना खाते हुए फ़ोन चलाना जो है आप शौकीन है फ़ोन चलाने के, वो भी खाना खाते वक्त, तो दोस्तों ये जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जो है स्मार्टफोन इतना बढ़िया नहीं रहेगा, क्योंकि आप इसको बुरी तरह सड़ा देंगे। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों रियलमी का 10 Pro जो आपको मिलता है इसके अंदर तो मतलब क्या ही कलर्स देखने को मिलते हैं, बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी और लाइट की रिफ्लेक्शन दोस्तों आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पर इतने सारे कलर्स के इफेक्ट देखने को मिलते हैं। वैसे इसके अंदर भी जो है आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम जल्दी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इसके अंदर भी आपको प्लास्टिक के टाइप के डिज़ाइन मिलता है। लेकिन दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में जो है फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो है Realme 10 Pro पे आपको थोड़े देखने को तो मिलते हैं, लेकिन कलर्स वगैरह इतने ज़्यादा इसके बैक पैनल पे तो वो इतना फील नहीं होता जैसे मैं आपको दोनों को एक साथ दिखाऊँ तो इस पर फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो है दोस्तों ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन Realme 10 Pro पे जो है इतने नोटिसेबल नहीं लगते क्योंकि कलर्स बहुत सादे हैं। बाकी दोस्तों लाइट की रिफ्लेक्शन जो है Realme 10 Pro पे क्या ही गजब की आपको देखने को मिलती है, तो ये चीज़ तो इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। बाकी यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट्स वगैरह इस पर भी आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों कलर्स का जो इफेक्ट है दोनों के अंदर वो आपको Realme 10 Pro के अंदर लाजवाब देखने को मिलता है। और कैमरे के पास से जो दोस्तों यहाँ पे इसमें लाइट आती है ना, वो तो बिल्कुल इसके डिज़ाइन को बहुत ही गजब का बना देती है। मतलब कुछ इस तरीके से आप मूव करेंगे तो यहाँ पे लाइटिंग जो है पूरी इस तरीके से लाइनिंग जो है क्या ही कहूँ इसके डिज़ाइन के बारे में दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा गजब का है। मतलब अगर लुक्स के बारे में बात करी जाए ना कि इन दोनों फ़ोन्स में कौन सा फ़ोन विनर है, तो क्लियरली मतलब आंखें बंद करके जो है Realme 10 Pro जो है दोस्तों लुक्स में जो है विनर है इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में, क्योंकि कलर ही बहुत ज़्यादा बढ़िया है, पैटर्न बहुत बढ़िया मिल जाता है। तो दोस्तों डिज़ाइन को लेकर तो Realme 10 Pro winner है इन दोनों के अंदर। और थोड़ा सा डिफरेंस आपको ये मिल जाता है दोनों के अंदर, इसका जो बैक पैनल है दोस्तों Poco X5 का, ये आपको कर्व मिलता है साइडों से, पीछे की साइड से, और ये जो है आपको बिल्कुल फ्लैट मिलता है एकदम, मतलब आईफोन 14 प्रो मैक्स वाली फील आपको देखने को मिल जाएगी इसके अंदर, साइडों से फ्रेम भी स्क्वायर शेप में, तो वो चीज़ जो है आपको देखने को मिलती है 10 Pro के अंदर। आपको दोस्तों फिर भी Poco X5 ज़्यादा अच्छा लगा डिज़ाइन को लेकर या फिर Realme 10 Pro चमकने धमकने के टाइप से, आपको दोस्तों कौन सा पसंद आया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो वैसे दोस्तों Realme 10 Pro ही बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत ही अच्छे कलर से लग रहा है इस पर। अब बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, दोनों को ऑन कर लेते हैं। डिस्प्ले साइज जो दोस्तों इन दोनों के अंदर आपको मिलता है वो मिलता है साढ़े छः इंच से थोड़ा सा और ज़्यादा ही, तो डिस्प्ले साइज तो दोनों के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इस चीज़ को लेकर दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है उनके अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क आपको मिलता है। Realme 10 Pro के अंदर दोस्तों आपको डिस्प्ले मिलती है IPS, इसके अंदर आपको AMOLED display नहीं दी गई, लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों Poco X5 के अंदर आपको AMOLED display मिल जाती है। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। पोको के अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया दी गई है, लेकिन एक्चुअल में दोस्तों कलर्स वगैरह आपको किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में दोस्तों कौन सा ज़्यादा बढ़िया है, ऐसा भी हो सकता है कि इसके अंदर आपको IPS display होने के बाद भी काफ़ी बढ़िया कलर्स देखने को मिल जाए, तो उसको हम अभी देखेंगे दोस्तों, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो यूज़र इंटरफेस मिलता है उसके बारे में बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आप जो है ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। चलाने में दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। बाकी मुझे इन दोनों स्मार्टफोन्स में वैसे थोड़ा सा जो यूज़र इंटरफेस है वो पोको का ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। बाकी दोस्तों ये आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको पोको के स्मार्टफोन्स चलाने ज़्यादा अच्छे लगते हैं या फिर रियलमी के, तो ये तो आपकी पसंद के ऊपर ही मैटर करता है कि किसके Features देखने में आपको ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। वैसे मुझे थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा पोको। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, तो इस चीज़ को लेकर पोको भी बढ़िया है, Realme 10 Pro भी। इन दोनों ही के अंदर आपको दोस्तों जो स्मूथनेस मिलती है यूज़ करने में वो बहुत ही कमाल की मिल जाती है, तो इस चीज़ को लेकर दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं दोस्तों। तो सेटिंग्स में जाके दोस्तों आप जो है इसको चेंज भी कर सकते हैं। सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पे अगर आपको यूज़ करना है पोको या फिर रियलमी तो आप ये चेंज कर सकते हैं। सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पर आपको बैटरी बैकअप थोड़ा और बढ़िया मिल जाएगा। बाकी दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पर आपको स्मूथनेस तो बहुत बढ़िया मिलती ही है, लेकिन बैटरी बैकअप थोड़ा कंपैरेटिवली डाउन देखने को मिलेगा, तो आप अपने यूज़ के अकॉर्डिंग जो इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। ऑटोमेटिक मोड पे भी आप जो है इसको डाल सकते हैं, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। अब बात करें दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर के कौन सा स्मार्टफोन जो है ज़्यादा बढ़िया है, तो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी के साथ जो है हम बात करेंगे तो उसके साथ जो है डिज़ाइन भी निकल कर आता है कि किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों दोनों के अंदर वैसा आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, लेकिन Realme 10 Pro के अंदर जो आपको एजिस बेजल्स मिलते हैं ना ये इतने कम मिलते हैं, मतलब इसके अंदर आपको क्या ही फील आती है इसकी डिस्प्ले को देखकर, क्योंकि दोस्तों स्क्रीन टू बॉडी रेशियो इसके अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा मिल जाता है दोस्तों। इसके अंदर आपको जो है एजेस इतने ना के बराबर दिए गए हैं, मतलब आपको जो है देख के लगता नहीं है फ़ोन जो है उन्नीस हज़ार का। ये चीज़ इसके डिस्प्ले को बहुत ज़्यादा प्रीमियम बनाती है। हालांकि इसके अंदर आपको IPS display मिलती है, लेकिन दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो इसके अंदर भी आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाते हैं।
नो डाउट दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर ज़्यादा बढ़िया Poco X5 ये आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। लेकिन अगर हम इसको कंपेयर करें दोस्तों Realme के 10 Pro से, तो इसके अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले होने के बाद भी दोस्तों कलर्स वगैरह डिस्प्ले के बहुत ही बढ़िया मिल जाते हैं, ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है इसकी डिस्प्ले की, तो ये चीज़ इसके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और एक चीज़ इसके अंदर और ज़्यादा बेटर है पोको से कि इसके अंदर आपको जो एजेस मिलते हैं दोस्तों साइडों से इतने ज़्यादा कम है इसके डिस्प्ले के अंदर, एक्सपीरियंस जो आपको मिलता है यूज़ करने का वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल हो जाता है। मतलब देखने से, मतलब फ्रंट से अगर आप इस फ़ोन को देखेंगे ना Realme 10 Pro को, आपको देख के लगेगा नहीं ये फ़ोन उन्नीस हज़ार का, मतलब ऐसे डिस्प्ले जो है इतने कम एजिस बेजल्स आपको जो है दोस्तों कम से कम पचास हज़ार के स्मार्टफोन्स में देखने को मिलते हैं। तो वो चीज़ दोस्तों मुझे Realme 10 Pro में बहुत जो है पर्सनली काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी और मुझे काफ़ी ज़्यादा पर्सनली इस चीज़ को लेकर ये अच्छा लगा। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर Poco X5 विनर है और क्वालिटी इसके अंदर भी बढ़िया है, लेकिन ये ज़्यादा बेटर है। और दोस्तों डिस्प्ले के डिज़ाइन को लेकर Realme 10 Pro विनर है, इसके अंदर एक्सपीरियंस और ज़्यादा अच्छा लगता है। लेफ्ट साइड से दोस्तों आप दोनों फ़ोन्स को देखेंगे तो इस तरफ आपको सिम की ट्रे दी गई है और सिम की ट्रे दोनों के अंदर आपको ऐसे मिलती है, मतलब दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ, दोनों में से किसी में भी आप नहीं लगा सकते। तो जो दोस्तों ये जो ऑप्शन है आपको दोनों में से किसी में भी नहीं मिलता, या तो एक सिम कार्ड लगा सकते हैं एक मेमोरी कार्ड, या फिर दो सिम कार्ड लगा सकते हैं, तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लग पाएंगी दोनों के अंदर। बाकी इसका जो है बैक पैनल X5 का आपको साइडों से कर्व मिलता है, इसका फ्लैट है, तो इस तरीके से आपको फ्रेम मिल जाता है साइडों से। इसके अलावा दोस्तों नीचे की साइड से आप देखेंगे दोनों को तो यहाँ पे आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। Realme 10 Pro में दोस्तों हेडफोन जैक आपको नीचे की तरफ ही मिलता है और पोको में नीचे की तरफ नहीं दिया गया। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में आपको साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर, तो इस चीज़ में दोनों फोन्स जो है दोस्तों सेम है। ऊपर की साइड से दोस्तों आप देखेंगे, ऊपर की साइड से दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। बाकी I R blaster भी आपको पोको के अंदर मिल जाता है, तो इसके अंदर एक चीज़ ये बढ़िया मिल जाती है, टीवी एसी वगैरह जो है बैठे बैठे से आप चला सकते हैं, मतलब उठना नहीं पड़ेगा सोफे पे से। तो ये चीज़ तो दोस्तों पोको के अंदर ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों बात करें रैम और स्टोरेज को लेकर तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको दोस्तों दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज, तो सिक्स जी बी रैम मिल जाती है दोनों के अंदर, one twenty eight G B storage है दोनों के अंदर नाइनटीन थाउजेंड में। तो इस चीज़ को लेकर भी दोस्तों दोनों एक जैसे हैं, काफ़ी बढ़िया हैं। तो दोस्तों पोको के अंदर तो आपको एंड्रॉइड का ट्वेल्व वर्जन दिया गया है, लेकिन दोस्तों Realme 10 Pro के अंदर आपको एंड्रॉइड का थर्टीन वर्जन मिल जाता है। तो ये चीज़ आपको Realme 10 Pro में ज़्यादा बेटर मिलती है। उम्मीद करते हैं पोको के अंदर भी आपको अपडेट जल्दी देखने को मिल जाए, तो ज़्यादा अपडेटेड आपको मिलता है दोस्तों Realme 10 Pro। इसी के साथ दोस्तों बात करें दोनों फ़ोन्स के परफॉर्मेंस को लेकर, चलिए मैं दोनों को एक साथ जो है रीस्टार्ट करता हूँ, देखते हैं किसके अंदर आपको जो स्पीड मिलती है वो ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में तो दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर दिया गया है। तो परफॉर्मेंस को लेकर दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको जो है काफ़ी बढ़िया तो मिल जाते हैं। बाकी उन्नीस हज़ार के प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो और बेटर प्रोसेसर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर जो है एक जैसी देखने को मिलती है। डे टू डे यूज़ के अंदर मल्टीटास्किंग में आपको दिक्कत नहीं होगी, गेमिंग वगैरह भी आप कर सकते हैं। आपको जो है गेमिंग का ज़्यादा शौक है और आपको बहुत ज़्यादा हैवी गेमिंग करनी है तो दोनों के अंदर आपको जो है रेट के हिसाब से प्रोसेसर नॉर्मल दिया गया है। और भी स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं दोनों के अलावा।
ज़्यादा बढ़िया गेमिंग के लिए। बाकी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के रीस्टार्ट टेस्ट में मैं आपसे यही कहूँगा, स्पीड जो आपको ज़्यादा बेटर मिलती है फिर भी डे टू डे यूज़ के अंदर रेगुलर लाइफ में जो आपको ज़्यादा बढ़िया स्पीड मिलेगी वो Realme 10 Pro के अंदर ही मिलेगी, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको जो स्पीड मिलती है थोड़ी और बेटर मिल जाती है, ये और ज़्यादा बढ़िया से परफॉर्म करता है। इन दोनों फ़ोन्स के जो है दोस्तों कंपैरिजन में कुछ एप्लीकेशन भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों स्पीड टेस्ट को लेकर विनर है Realme 10 Pro, इसके अंदर आपको जो स्पीड मिलती है ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है Poco X5 से। और दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के कैमरे के बारे में बात करें तो दोस्तों पोको के अंदर तो आपको मेन कैमरा 48 MP का दिया गया है, लेकिन Realme 10 Pro में दोस्तों आपको मेन कैमरा 108 MP का मिलता है। अब दोस्तों नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, क्वालिटी देखते हैं कि इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। वैसे दोस्तों कैमरा दोनों ही के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, तो इस चीज़ को लेकर दोनों बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। लेकिन थोड़े से जो कलर्स है ना दोस्तों, डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो पोको के अंदर आपको एमोलेड मिल जाती है, तो दोस्तों ब्लैक कलर जो है ब्लैक लगता है पूरा कंप्लीटली। तो दोस्तों ये चीज़ जो है और ज़्यादा इन्हेंस कर देती है एक्सपीरियंस को फोटोज़ वगैरह देखने के। तो मैं आपसे यही कहूँगा कलर्स वगैरह जो है डिस्प्ले के थोड़ा और ज़्यादा बेटर होने की वजह से एक्सपीरियंस जो है दोस्तों पोको के अंदर और बढ़िया लगता है फोटोज़ देखने का। तो जैसे मैंने फोटोज़ के कुछ सैंपल भी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ब्लैक कलर जो है दोस्तों प्रॉपर ब्लैक लग रहा है, तो एक्सपीरियंस और ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, कलर्स वगैरह थोड़े और ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं पोको के अंदर। मुझे इसका कैमरा थोड़ा और ज़्यादा बेटर लगा फोटोग्राफी के हिसाब से। बाकी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है वो मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा, लेकिन और भी ज़्यादा बेटर मिल जाएगा दोस्तों पोको के अंदर, क्योंकि इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया मिलती है, जो जो है थोड़ी बैटरी कम कंज्यूम करती है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है पोको में। इसी के साथ दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको ये सारे Features मिलते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो कुछ चीज़ों के अंदर दोस्तों Realme 10 Pro विनर है और कुछ चीज़ों में Poco X5। देखिए दोस्तों अगर आपको जो है डिज़ाइन बढ़िया चाहिए, इसी के साथ डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा चाहिए, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, स्पीड वगैरह चाहिए फ़ोन के अंदर, तो आप Realme 10 Pro खरीदिएगा दोस्तों, आंखें बंद करके आप इसको खरीद सकते हैं। इन चीज़ों में यही स्मार्टफोन ज़्यादा बढ़िया है, स्पीड आपको इसके अंदर ज़्यादा अच्छी मिलती है, डिस्प्ले का डिज़ाइन बहुत ही कमाल का है, कलर्स वगैरह को लेकर, ब्राइटनेस को लेकर इसमें आपको दिक्कत कोई नहीं होगी। मुझे इसकी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी, हालांकि एमोलेड नहीं है लेकिन फिर भी दोस्तों क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों परफॉर्मेंस तो आपको अच्छी मिलती है, डिज़ाइन भी बैक साइड से बहुत ही बढ़िया है, तो दिखाने विखाने के हिसाब से भी बहुत बढ़िया रहेगा। बाकी दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ही बढ़िया चाहिए और आपको कैमरा थोड़ा बेटर चाहिए, इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी बैकअप थोड़ा और ज़्यादा बेटर चाहिए तो आप जो है Poco X5 खरीद सकते हैं, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा इन चीज़ों को लेकर। वैसे दोस्तों मुझे इन दोनों स्मार्टफोन्स में जो ज़्यादा बढ़िया लग रहा है पर्सनली वो Realme 10 Pro लग रहा है, क्योंकि डिस्प्ले का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और स्पीड ज़्यादा बढ़िया है, इस वजह से मुझे Realme 10 Pro पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी दोस्तों कमेंट करके आपको Poco X5 ज़्यादा अच्छा लगा, Realme 10 Pro, दोनों में से कौन सा पसंद आया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो इसको अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करिएगा Whatsapp और फेसबुक पर। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।